दोस्तो आज दी कहाणी है पंजाब दे अत्यास दी पहली और्त लेक का दी जोके एक कोठे तो बैटनवाली अते जिसम फ्रोची दा तंदा करनवाली तो लैके एक महाल लेक का बनी एस महाल लेक का ने बड़ी दलेरी दे नाल आज तो 200 साल पहल जाती वाद रूडी वाद प पीरो प्रेमन जिसने जिसम फ्रोची दा तंदा करनतो लैके अजैयां कवतामा लेखियां के आम लोका ने उसनों पीर दा दरजा दे दितना सी। काओन सी पीरो प्रेमन के में वं एक कोठे वाली तो लेक का बनी पूरी कहाणी एक वारता रूणुच जोड के राख दिन द ना मैं वर्न आसरम हो ना मैं पेख लगो सा ना मैं मुसलमान हा ते ना ही हिंदू ते ना मैं समाई दे चार वर्न जणी ब्रामन चत्री वैद शुद्रादी नू मन दी हा ते ना ही मैं किसे खास पहरावे नू मन दी हा दुस्तो ए शब्द लिखे सन पंजाब दे त्यास दी म जिनन दा असल नाम आईशा सी, पीरू दा जणम सन थाना सो दस देवेच होया, पीरू दा श्रवाती जीमन ही बहुत वड़े उत्राव चड़ा आववाला सी, कारवालया ने पीरू दा व्या कर दिता, पर कोई समय बाद उस दे कारवालय दी मौत हो गई, जिस्तो बाद पीर दा एक मशूर कोठा सी, जिते जबर्दस्ती उस तो तंदा करवाया गया, जे कर किते ओ ना भी कर दी, ता इस दी कीमत उसनू मार खाके जिकाओनी पें दी, पीरू लम्मा समा लहौर दी हीरा मंडी वेच रही, पर एक दिन अचानक मौका मिले आता, ओ उथो पाज निकली, पाज के पीरों एक सादू गलाव दास दे डेरे वेच पहुंचा दी है, पर उस तो कमाई करनवाले भी उस दे मगरान पोई दे, जिस तो बाद फिरों प्रेमन वास्ते, ओ साद गलाव दास उनना नालेक लडाई लड़दा है, ते काफी चग्रेच मेले तो बाद अखीर फिरों ओथे सादू गलाव दास दे डेरे वेच रेल लग पै दी है, इस तो बाद ही पीरों ने कवतामा लिखने चुरू कर देती है, हीरा मंडी तो पाज के गलाव दास दे डेरे वेच आउन तो बाद ही उस दा नाम पीरों प्रेमन प्या, पीरों दी सूझ भूज अते गुण ग्यान नों देखके उसनों पीर दा दजा दे दिता गया, ते एक औरत होण करके लोकावलों उसनों पीर तो पीरों कहना शुरू कर दिता, प्रेमन नों प्रमातमा दी सी, पर दुझे पास से उन्वी सदी दा ए ओ दोर चाल रहा सी जदो पंजाबेच बहुत राई नीतिक उथल पुथल हो रही हम दिये, महाराजा रंजी सिंग दे अकाल चलाने तो बाद ए रियास्त हौली हौली अंग्रेजी राई दा हिसा बन रही सी, पर दुझे पास से पीरों अपनियां क्रांती करी कवतामा रही समाजिक क्रीतिया नों लगातार चनावती दे रही सी, पीरों मन दी सी के ओस समय समाज नों जिस उच नीच जातपात पेदपाव दे बंदना विच बन्या जा रहा है, एक कुदर्त दे निजम दे बिलकुल खलाफ है, पीरों कहीं दी सी के जेकर किसे ने सुनत कराके मुच्छा मना लिया, ताओ मुसलमान बन गया, जेक और तदे तरम नू के में पहचाने आ जावे, एसे नू पीरों चनोती दिन्दी सी के तरम ए नहीं, तरम ता इस तो वटा एक बखरा मार गये, पीरों खोल के अपने आपने आपनू वेसवा गन्नका लिख दी सी, उसने अपनी प्राणी जिंदगी नू कदे भी नहीं लख कोया, के ओ लहौर दी हीरा मंडी वेच जिसम फ्रोची दा तंदा कर दी रही है, पीरों नू ए दसन वेच भी कोई चेजिक नहीं हुंदी सी, के ओ एक छोटी जाती नल सबंद रख दी है, जो आज जसानू पीरों बारे जानकारी मिल दी है, उस मताबक पीरों ने कुल 110 ये लिखे, पीरों अपने तजर्ब्यानों ही कवतावा दे रूप वेच लिख दी सी, बे बाकी नल समाज वेच रहके ते समाज नू ही सवाल पुछने, उनना जमाने वेच ए बिलकुल एक कराती कारी सी, पीरों प्रेमन नू पढ़न वाले लोकोस नू उन्वी सदी वेच पितर सता जाती वाद अते तार्मिक रूडी वाद दे खलाफ एक परतीक वजो देख दे हन। करके ब्रीफ पंजाब चैनल नू सब्सक्राइब जरूर कर लेओ, वाहिगुर जी का खालसा, वाहिगुर जी की फते।